So hey dude once again welcome to IT so guys इस video में हम बात करने वाले हैं objects के बारे में। Objects क्या होता है यार, मैंने हम आ, पिछले वीडियोस में आपको बता रखा है कि यार एरे क्या होता है, objects क्या होता है, हल्का फुल्का ओवरव्यू मैंने दे रखा है। तो हमने एरे के बारे में कंप्लीटली पढ़ लिया, यहाँ पे जितने भी फंक्शंस वगैरह थे एरे के हम लोगों ने सारे के बारे में पढ़ लिया और अब हम बात करने वाले हैं objects के बारे में। तो ये सारी कोड को हम डिलीट करते हैं और यहाँ पे हमने जैसा यहाँ पे लिखा होगा JavaScript, यहाँ पे एरे मेथड लिखा है, तो हम यहाँ पे लिख देते हैं JavaScript, यहाँ पे javascript objects, ठीक है। तो यहाँ पे हम JavaScript objects, O B J E C objects, ठीक है। तो हमारा अब मतलब आज का टॉपिक है कि हम JavaScript के objects के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो यार पहले हम जान लेते हैं कि objects होता क्या है। मैंने हैंड रिटन नोट्स आपको दे रखा है, तो आपको मतलब रिवाइज करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी, आप इसका प्रिंट आउट निकलवा लेना तो आपको नोट्स बनाने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने देखो क्या लिखा है, object is like key value pair of collection, ठीक है। तो जैसा की और वैल्यू पेयर होता है ना, वैसे ही ऑब्जेक्ट होता है। जैसे अगर आपने पाइथन पढ़ा होगा तो डिक्शनरी का नाम सुना होगा, सेम वैसे ही ऑब्जेक्ट होता है JavaScript में, ठीक है। लेकिन अगर आपने जावा मतलब वो पाइथन नहीं भी पढ़ा तभी भी मैं बता दूं यार मतलब ये की वैल्यू क्या होता है, ठीक है। तो यार जैसा क्या होता है ना, अगर आप आ, मतलब यहाँ पे जैसे यहाँ पे मैं एक बता रहा हूँ आपको, आ, एक व्हाइट बोर्ड पे मैं आपको दिखा दे रहा हूँ हल्का सा, आ, मेरा लैपटॉप बस हैंग ना करे, यही बस टेंशन रहता है मुझे, आ, मैं इसीलिए इसको ओपन नहीं करता हूँ, ठीक है। देखो क्या होता है ना, अगर आपका जैसे होता है की वैल्यू पेयर क्या होता है, जैसे अगर कहीं आप फॉर्म फिल कर रहे हो तो यहाँ पे रहता है नेम, यहाँ पे नेम रहता है, ऐसे लिखा रहता है नेम, ठीक है। और नेम के बाद यहाँ पे आ, मतलब ब्लैंक स्पेस रहता है कि आपको भरना है, फिर क्लास भरना पड़ता है कि आप कौन से क्लास में पढ़ते हो, ठीक है। ये भी ऐसे रहता है फॉर्म में, और यहाँ पे आपका ब्लैंक स्पेस रहता है कि आपको कुछ भरना होगा, ठीक है। तो क्या रहता है ना, यहाँ पे आप क्या करते हो, ये जो है ना ये सारे लोगों के लिए जैसे होता है ना कि एक ही होगा। लाइक अगर आपके थाउजेंड भी सब्सक्राइब, लाइक सब्सक्राइबर मैं बोल रहा हूँ, स्टूडेंट हैं आपके क्लास में, तो वो जो फॉर्म रहेगा ना सबको ऐसे ही मिलेगा। उसमें ये जो आपका प्रोटोटाइप होता है ना कि यार नाम क्लास जो भी आपका फॉर्म रहता है वो तो सेम ही रहेगा, लेकिन इसमें जो वैल्यू होंगी ना वो हर एक इंसान का अलग होगा। जैसे मान लो मैंने यहाँ पे नेम है तो मैं विशु लिख देता हूँ, ठीक है, और यहाँ पे विशु लिख देता हूँ, ठीक है। आप नाम यहाँ पे एक में फॉर्म में विशु हो सकता है, दूसरे फॉर्म में आ, मतलब कुछ भी हो, विशाल हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। मतलब ये होता है ना, ये जो नेम है ना ये ये तो हर किसी के लिए सेम होगा, मतलब हर एक फॉर्म के लिए सेम होगा, लेकिन इसकी जो वैल्यू होगी ना, ये जो वैल्यू होगी वो अलग अलग होगी, ठीक है। तो ये होता है जो नेम हो गया, इसको कहते हैं की, ये हो गया की आपका, और ये हो गया उसका वैल्यू, ठीक है। तो ये होता है एक्चुअली की एंड वैल्यू का पेयर, ठीक है। तो बाकी हम यहाँ प्रोग्राम में देख रहे होंगे, आपको समझ में आ गया होगा की वैल्यू पेयर क्या काम करता है, ठीक है।
तो ये चीज होता है की वैल्यू पेयर, ठीक है। और यहाँ पे लिखा it was enhanced version of array, मतलब ये एक इनहेंस्ड वर्जन एरे का है, मतलब इन मतलब एरे आपने पढ़ा ना तो एरे का एक इनहेंस्ड वर्जन भी आप कह सकते हो, बिकॉज मतलब यहाँ पे लिख रखा है मैंने array has used index number for indexing but you can initialize a property key name. मतलब क्या होता है एरे में आप जैसे इंडेक्सिंग करते हो ना वो इंडेक्स वैल्यू से होती है, लाइक आपको ऐसे देखना पड़ता है कि यार जीरोथ इंडेक्स पे क्या है, फर्स्ट इंडेक्स पे क्या है, सेकंड इंडेक्स पे क्या है, ऐसे करके ढूंढना पड़ता है। लेकिन यार इसमें ऑब्जेक्ट में ना उसका इनहेंस वर्जन आप समझ लो, क्योंकि यार इसमें ना आप की की वैल्यू देके उसकी वैल्यू को गेट कर सकते हो। जैसा कि मुझे करना है ना ये इस क्लास में कितने लड़के हैं उनका नाम, ठीक है, तो हम क्या करते हैं ना, जैसे पहले हम ऐसे सर्च करते थे, यहाँ पे देखो यहाँ पे पहले हम ऐसे सर्च करते थे ए एरे के जीरोथ इंडेक्स को मुझे प्रिंट करना, ऐसे करते थे। तो यार अब मतलब अगर कोई जानता ना हो कि यार जीरोथ इंडेक्स पे क्या है तो वो कैसे समझेगा कि यार जीरोथ इंडेक्स पे इसका नाम है। तो उसी का मतलब इनहेंस वर्जन होता है ना, आप क्या करते हो आप आ, मतलब ऑब्जेक्ट का यूज करते हो। यहाँ पे क्या करते हो ए का फर्स्ट नेम, फर्स्ट नेम ऐसे आप यहाँ पे सर्च करते हो, ए का फर्स्ट नेम मतलब ए जो है आपका ऑब्जेक्ट है उसका फर्स्ट नेम, ये का की है, तो आपको इसे नाम से ही समझ में आ रहा है कि यार यहाँ पे फर्स्ट नेम आएगा। तो ये काफी ज्यादा इजी हो जाता है, टास्क को काफी इजी कर देता है, इसलिए आप कहते हो ना ये एरे का इनहेंस वर्जन है, ठीक है। तो बाकी यहाँ पे आपको थ्योरी पार्ट तो समझ में हल्का फुल्का आ गया होगा, अब आप पे कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे तो आपको ज्यादा आप रिलेट कर पाओगे कि हाँ मतलब ये कैसे वर्क करता है, ठीक है। तो हम यहाँ पे एक बार यहाँ पे देखो मैंने सिंटेक्स दे रखा है कि यार ये ऑब्जेक्ट का सिंटैक्स क्या होता है, ठीक है। मैंने यहाँ पे देखो सिंटैक्स दे रखा है वेर ए, मतलब ये ए नाम का एक ऑब्जेक्ट हो गया, और इसके बाद कर्ली ब्रेसेस के अंदर हम यहाँ पे की और वैल्यू का पेयर लिखते हैं, ठीक है। तो हम पहले objects बनाते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिखते हैं वेर ए, ए अब यहाँ पे क्या हो गया है, ए यहाँ पे अभी एक वेरिएबल का वैल्यू है, और जैसे यहाँ पे हम यहाँ पे कर्ली ब्रेसेस देंगे तो ये एक ए एक ऑब्जेक्ट हो गया, ठीक है। और ये ऑब्जेक्ट क्या कर रहा है, कुछ वैल्यू को होल्ड कर रहा है। जैसे यहाँ पे लिखा होगा फर्स्ट नेम, यहाँ पे फर्स्ट नेम मैंने मान लो लिख दिया first F I R first name, ठीक है, यहाँ पे मैंने लिख दिया, और फर्स्ट नेम में मैंने लिखा विशु, ठीक है, और एस यहाँ पे एक डेटा दिया, उसके बाद मैंने एक और डेटा दिया इसको लास्ट नेम, यहाँ पे लास्ट नेम, ठीक है, लास्ट नेम में मैंने दिया चतुर्वेदी, ठीक है। तो ये देखो यार यहाँ पे क्या होता है ना, देखो यहाँ पे आप की देते हो, ये की है और इस, ये इसका वैल्यू है, ठीक है। तो यार की और वैल्यू के पेयर में अगर आप कुछ देते हो ना, जैसे कोई भी आउटपुट इनपुट देते हो तो उसे कहते हैं यार ऑब्जेक्ट, ठीक है। जैसे आपने ये यहाँ पे एरे से मैं कंपेयर करता हूँ, जैसे मान लो मैंने एरे बनाया, एरे बी नाम का बनाया, उसमें क्या होता है ना, आपको मतलब यहाँ पे की वैल्यू नहीं देना पड़ता। मान लो इसमें आपने दे दिया, यहाँ पे विशाल चतुर्वेदी ही दे देता हूँ, यहाँ पे आपने दे दिया विशु, विशु एंड यहाँ पे दे दिया चतुर्वेदी, ठीक है।
चतुर्वेदी दे दिया, ठीक है। तो देखो यहाँ पे आपको की वगैरह देने की जरूरत नहीं पड़ती है, यहाँ पे ये इंडेक्स वैल्यू के हिसाब से ये मतलब इसको एक्सेस करता है। लेकिन यहाँ पे आपको एडवांटेजेस मिल जाता है कि यार आपको की नेम मिल जाता है जिसके थ्रू आप इसकी वैल्यू को गेट कर सकते हो। और ये काफी ज्यादा मतलब होता है ना कि आप देख के ही समझ जाते हो कि यार इसका वैल्यू हो सकता है, कोई नाम ही होगा। ये आप मतलब ये होता ना आपका एरे, एरे को देख के आपको समझ में नहीं आएगा यार इसमें आपने स्ट्रिंग वैल्यू दिया है कि क्या दिया है, आपको समझ ही नहीं आएगा। जब तक आप एरे को देखोगे नहीं तब तक आपको समझ नहीं आएगा कि इसकी वैल्यू क्या है, ठीक है। तो ये होता है यार अंतर होता है एरे और आपके ऑब्जेक्ट में। तो होप सो ऑब्जेक्ट का जो मतलब डिक्लेरेशन का तरीका है आपको समझ में आ गया होगा। अब हम इससे वैल्यू को एक्सेस करते हैं और देखते हैं यार ये वर्क कैसे कर रहा है। हम पहले एरे को बहुत ही अच्छे तरीके से एक बार समझ लेंगे, उसके बाद इस पे काम करना काफी ज्यादा इजी हो जाएगा हमारे लिए, ठीक है। तो देखो यार यहाँ पे मैंने सारा चीजें लिख रखा है, मैं आगे और भी चीजें बताऊंगा कि इस आप ऑब्जेक्ट में भी एरे आप ना डिफाइन कर सकते हो, ये सारी चीजें आप कर सकते हो, ठीक है। तो आप क्या कर सकते हो ना, अगर आपको क्या करना होगा, इसकी एलिमेंट्स को आपको गेट करना है, ठीक है, इसके एलिमेंट को आपको गेट करना है, तो आप क्या करते हो, देखो document, document dot write, document dot write यहाँ पे आप करते हो। यहाँ पे अगर आपको मतलब एरे के आ, मतलब इंडेक्स को गेट करना है तो आप क्या करते हो, मान लो फर्स्ट नेम मुझे करना है तो बी का जीरोथ इंडेक्स मुझे दो, मतलब दे दो, तो यहाँ पे आप करोगे तो यहाँ पे देखो विशु आ गया। यहाँ पे इंडेक्स वैल्यू के हिसाब से आप कर रहे हो। अगर आपको ये दिखे ना तो आप कैसे करोगे यार, आपको पता ही नहीं है कि जीरोथ इंडेक्स पे क्या है, फर्स्ट इंडेक्स पे क्या है। तो इस मतलब प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमारे पास आया है ऑब्जेक्ट, ठीक है। तो ऑब्जेक्ट में कैसे वैल्यू को गेट करोगे, आपको सिंपली करना है ए का क्या, कौन सा ऑब्जेक्ट आपको चाहिए, ए का चाहिए फर्स्ट नेम वाला इंडेक्स, ठीक है। तो यार नाम से ही पता चल गया है ए का जो ए ऑब्जेक्ट है उसका फर्स्ट नेम हमको दे दो, ठीक है। तो देखो ये काफी इजी हो गया और यहाँ पे जैसे रिफ्रेश करोगे यहाँ पे विशु आ गया। आप ऐसे ही ए का लास्ट नेम जो आपने लिख रखा है, ये जो की दे रखा है, आप इसको भी गेट कर सकते हो। देखो लास्ट नेम आपने किया तो ये लास्ट नेम आपको यहाँ पे आउटपुट करके दे देगा, ठीक है। तो यार ये काफी इजी वे में आप इसके एलिमेंट्स को गेट कर सकते हो। तो ये हो गया ना एरे का एक मतलब मॉडिफाई वर्जन, मॉडिफिकेशन। जैसे होता है ना कि कोई भी गाड़ी आती है उसका टॉप मॉडल और बेसिक मॉडल, तो यार ये मॉडिफाई मॉडिफाई वर्जन है आपके एरे का। लेकिन ऐसा भी नहीं कह सकते कि यार इसके आने के बाद एरे का काम ही खत्म हो गया, एरे का भी काम बहुत ही रहता है, ठीक है। ऑब्जेक्ट का भी काम अल, अलग ही रहता है, मतलब अपने अपने जगह पे अपना अपना काम होता है ऑब्जेक्ट और एरे का, ठीक है। तो ये दोनों इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा यार कि इसकी वैल्यू को कैसे गेट करते हैं, ठीक है। अगर आप यहाँ पे कुछ इसकी वैल्यू की को नहीं दे रहे हो, अगर डायरेक्टली इसको प्रिंट कराओगे तो यहाँ पे क्या प्रिंट होगा, यहाँ पे बस दिखाएगा ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट। इसका मतलब है ये देखो ऑब्जेक्ट या ये की को डिनोट करता है, ये इसकी वैल्यू को डिनोट करता है। अभी बस इसको यहाँ पे इनपुट करा दिया ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट, क्योंकि यहाँ पे इसको किसी को आपने जो दे, यहाँ पे दे रखा ना, जैसे कोई भी आपने इसको दे नहीं रखा कि कौन सी वैल्यू को आपको प्रिंट कराना है, इसलिए इसने ऐसा प्रिंट कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पे हम इसकी वैल्यू को दे के हम इसको प्रिंट करा सकते हैं। तो यहाँ पे हम जैसे ही प्रिंट कराएंगे तो हमको इसकी वैल्यू को मिल जाएगी, ठीक है। तो यार एक और होता है ना यार, एरे मतलब ऑब्जेक्ट इतना पावरफुल होता है ना, आप इसमें एरे भी डिफाइन कर सकते हो। कैसे कर सकते हो, जैसे मान लो यहाँ पे मैंने लिख दिया कि माई, एक होता है ना कि यार जैसे होता है अगर स्टूडेंट का मुझे डिटेल फिल करना है तो मैंने फर्स्ट नेम लास्ट नेम लिख दिया, ठीक है, और उसके बाद दे दिया कि यार आ, मतलब इसका स्कोर क्या है, स्कोर क्या है, मतलब इसने एग्जाम में कितना स्कोर कर रखा है सारे सब्जेक्ट्स में, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, इसको हम एक एरे बना देते हैं यार, स्कोर कितना किया है, तो हम दे देते हैं एक में ये इसने सेवेंटी सेवन मतलब मार्क्स लाए हैं, एक में फिफ्टी फाइव लाया है, एक में एट्टी एट लाया है, एक में नाइन्टी नाइन लाया है, इतने इसके स्कोर हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप, आपको दिख रहा है, यहाँ पे आप इस एरे में एक एल मतलब इस ऑब्जेक्ट में एक एरे भी डिफाइन कर सकते हो, ठीक है। तो ये भी आप कर सकते हो, बिल्कुल आसानी से कर सकते हो। आपको इसको गेट करना है तो आप सिंपल यहाँ पे स्कोर लिखोगे, आपको ये एरे मिल जाएगा। देखो यहाँ पे एरे ये मिल गया पूरा। अब एरे के एक कोई एक एलिमेंट को गेट करना है तो आप सिंपली जैसे एरे में एलिमेंट को गेट करते थे वैसे यहाँ पे कर दो। आपको क्या करना है, मान लो इसको ये वाले इंडेक्स को वैल्यू को करना है तो यहाँ पे जीरोथ इंडेक्स है, ये फर्स्ट इंडेक्स है, आपको सिंपली यहाँ पे वन लिख देना है, ठीक है। तो आप इसके ये पचपन को इंडेक्स को यहाँ पे गेट कर पाओगे। तो यार ये काफी ईजी हो जाता है, आपके काम को काफी आसान बना देता है कि <clears throat> आप ऑब्जेक्ट के अंदर ही एरे को डिफाइन कर सकते हो, ठीक है। आप मल्टीपल आ, मतलब यहाँ पे होता है ना मल्टीपल एरे को भी डिफाइन कर सकते हो, कम जरूरी नहीं है बस आप एक ही एरे को डिफाइन करो, आप मल्टीपल एलिमेंट को भी डिफाइन कर सकते हो, ठीक है। और हाँ एक बात और बता दूं, आप ये काम आप अपने एरे में भी कर सकते हो, आप अपने एरे में भी मल्टीपल objects जो होते हैं उसको वो कर सकते हो, मतलब अपने एरे में भी objects को इनिशियलाइज कर सकते हो। कैसे कर सकते हो मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। मैंने objects के वीडियो में ये नहीं बताया था तो मैं अभी को बता देता हूँ, ठीक है। एरे के यहाँ पे ये छूट गया था तो मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे देखो यार क्या कर सकते हो ना आप, यहाँ पे आ, मतलब मल्टीपल objects भी यहाँ पे आप डिफाइन कर सकते हो। तो यहाँ पे देखो मैंने लिख दिया फर्स्ट नेम, फर्स्ट नेम यहाँ पे लिखा, यहाँ पे लिख दिया विशाल, विशाल, ठीक है। और यहाँ पे मैंने एक दे दिया लास्ट नेम, लास्ट नेम, और यहाँ पे लास्ट नेम में दे दिया चतुर्वेदी, तो यहाँ पे दे दिया चतुर्वेदी दे दिया, ठीक है। एक मेरा यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट बन गया, मैं दूसरा इसमें वैल्यू कर देता हूँ। यहाँ पे मैंने, यहाँ पे मैं क्या करूंगा, इसका फर्स्ट नेम दे दूंगा, इसका फर्स्ट नेम दे दूंगा अब है, ठीक है। और इसका लास्ट नेम मैं यहाँ पे डिनोट करा दूंगा पांडे, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो आप यहाँ पे मल्टीपल डेटा इंक्लूड करा सकते हो अपने ऑब्जेक्ट, अपने एरे में भी। जैसा इसमें आप काम कर सकते हो ऐसा काम इसमें भी कर सकते हो। अगर इसको आपको गेट करना है तो आपको क्या करना होगा, सिंपल आपको मान लो ये इसको जो फर्स्ट जीरोथ इंडेक्स पे देखो इंडेक्सिंग अभी भी वैसे ही होगी जैसे आप पहले का इंडेक्सिंग आपका होता था, सिंपल वही इंडेक्सिंग अभी भी होगी। ये इसके जीरोथ इंडेक्स पे है और ये इसके फर्स्ट इंडेक्स पे है, देखो ये इसके फर्स्ट इंडेक्स पे है, तो इंडेक्सिंग तो सिंपल होगी। अब आपको इसको गेट कराना है तो आपको क्या करना होगा, यहाँ पे डॉक्यूमेंट डॉट राइट लगाओगे, इसको मैं कमेंट डाउन कर देता हूँ। आप क्या करोगे, बी के कौन से एलिमेंट को आपको गेट करना है, जीरोथ इंडेक्स को गेट करना है। जैसे आप यहाँ पे करोगे आपको देखने को मिलेगा, एक ऑब्जेक्ट देखने को मिलेगा। देखो ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट देखने को मिल गया। आप क्या करते हो, यहाँ पे बी के जीरोथ इंडेक्स के फर्स्ट नेम को आपको गेट करना है तो आप यहाँ पे सॉरी <clears throat> यहाँ पे आप फर्स्ट नेम यहाँ पे लगा दो, ठीक है। यहाँ पे क्या करो, ये यहाँ पे क्यों ऐसा काम कर रहा है भाई, एक सेकेंड। <clears throat> हाँ आप क्या करना है आपको, देखो बी के, यार ये माउस मेरा काम नहीं कर रहा अच्छे से, बी के जीरोथ इंडेक्स पे जो वैल्यू है आ, उसका फर्स्ट नेम मुझे करना है, ठीक है, फर्स्ट नेम करना है। तो आप ऐसे ही इनिशियलाइज कर सकते हो। देखो यहाँ पे आ गया, यहाँ पे यार मेरा ये प्रॉपरली वर्क नहीं कर रहा है, I don't know भाई। इसको मैं फिर से कट करता हूँ, सेव करता हूँ और डॉक्यूमेंट डॉट राइट करता हूँ। यार अजीब बिहेव कर रहा है मेरा ये पीसी। डॉक्यूमेंट, <clears throat> हाँ आप सही कर रहे हैं, ठीक है। देखो डॉक्यूमेंट डॉट राइट यहाँ पे करना है, क्या करना है आपको, बी के जीरोथ इंडेक्स के आ, पहला जो आपका, यार क्यों अजीब सा बिहेव कर रहा है यार ये, कंसोल लॉग करते हैं, मेरा लैपटॉप ही थोड़ा हैंग कर जाता है यार। कंसोल लॉग, कंसोल लॉग करते हैं, यहाँ पे अभी भी वही काम है, मैं आपको दिखा रहा हूँ फिर भी। जीरोथ इंडेक्स पे जो आपका पहला है फर्स्ट नेम वाला वैल्यू, उसको आपको यहाँ पे कंसोल कराना है, ठीक है। रिफ्रेश करोगे, कंसोल पे जाओगे आप, आपको यहाँ पे पहली वैल्यू देखने को मिलेगी, ठीक है। यहाँ पे आप जैसे ही जाओगे यहाँ पे अनडिफाइंड आ रहा है, और यहाँ पे रिफ्रेश करोगे तो यहाँ पे अनडिफाइंड क्यों आ रहा है, क्योंकि जीरोथ इंडेक्स के फर्स्ट, यहाँ पे जीरोथ इंडेक्स, यहाँ पे ये मेरा प्रॉपर वर्क नहीं कर रहा है यार, पता नहीं क्यों, I don't know, थोड़ा अजीब सा ही इसका बिहेव आ रहा है, पता नहीं क्यों इसमें, I don't know what's happen यार। कंसोल लॉग, कर्सर इधर चला जा रहा है, ठीक है। मतलब ये ऐसे हो रहा है, मैं इसको देखूंगा, फिक्स करूंगा क्यों ऐसा बिहेव कर रहा है ये मेरा माउस ही, ठीक है। मैं मतलब ऐसे आप इसका मतलब मैंने ये बस मैं ऐसा यहाँ पे दिखाना चाहता था कि यार आप एरे में भी मल्टीपल objects को यहाँ पे इनिशियलाइज करा सकते हो, ठीक है। तो ये काफ़ी आसान होता है। ऐसे ही आपको क्या करना होगा, बी के जीरोथ इंडेक्स पे ये आपको ऑब्जेक्ट मिलेगा और उस ऑब्जेक्ट का आपको क्या करना है, फर्स्ट नेम वाला वैल्यू को गेट करना है। तो आप सिंपली करा दोगे, उसका सिंटेक्स यही होगा, बी के जीरो, यार यहाँ देखो अब यहाँ पे प्रिंट हो रहा है, तो ये थोड़ा सा दिक्कत कर रहा है मेरा, पता नहीं क्यों पीसी। तो देखो यहाँ पे बी का जीरोथ इंडेक्स का आपको जीरोथ इंडेक्स का अजीब सा ये बिहेव कर रहा है, तो ऐसे आप प्रिंट करा सकते हो। मैं इसको बाद में थोड़ा बता दूंगा, अभी थोड़ा सा इसका काम अजीब सा ही हो रहा है, तो मैं इसको एक बार क्लोज करता हूँ और फिर इसको मैं रीस्टार्ट करता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे ये ओपन हो गया, ठीक है। तो आप इसको ऐसे प्रिंट करा सकते हो। और मैं यहाँ पे आपको मैंने बताया कि यार ये वर्क कैसे करता है। अगर, अगर आप एरे यूज कर रहे हो तो उसमें भी आप अपने objects को कैसे यूज कर सकते हो, ठीक है। तो फिलहाल आपको ये समझ में आ गया होगा यार ये ऑब्जेक्ट वर्क कैसे करता है। देखो इसको आ, मतलब एक्सेस करने के लिए ए डॉट फर्स्ट नेम आपको लिखना होगा, तो आपका जो फर्स्ट नेम है यहाँ पे कंसोल को बंद बंद कर देते हैं तो आपका यहाँ पे प्रिंट हो जाएगा विशु, ठीक है। तो ये होता है ऑब्जेक्ट का सिंपल डिक्लेरेशन, मतलब कैसे वर्क करता है। मैंने सारा यहाँ पे लिख रखा है, एग्जाम्पल के थ्रू लिख रखा है, ठीक है। तो ऐसे ही आप कर सकते हो। और इसमें एक और अच्छी बात है, आप इसमें फंक्शंस भी बना सकते हो, ठीक है। आप अपने एरे में एक फंक्शन भी बना सकते हो, वो काफी मतलब आप इसको एरे में नहीं कर सकते हो, लेकिन आप अपने objects में एक फंक्शन भी बना सकते हो, ठीक है। तो वो कैसे बना सकते हैं मैं यहीं पे आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप क्या करोगे ना, यहाँ पे देखो मैंने आप बना रखा है यहाँ पे, ठीक है। हम क्या करते हैं यहाँ पे एक सैलरी नाम से बनाते हैं, सैलरी सैलरी में एक फंक्शन यहाँ पे देखो मैंने सैलरी नाम से ही बना रखा है, तो आपको ये रेफरेंस मिल पाएगा अच्छे से, <clears throat> इसलिए वही मैंने नाम चूज किया, ठीक है। अब मैंने क्या किया है, यहाँ पे एक फंक्शन लिख दिया, function fun C T I function लिख दिया है, और फंक्शन में यहाँ पे मैंने यहाँ पे रिटर्न करा दिया है, रिटर्न करा दिया है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, ठीक है। ये हो गया। तो देखो यहाँ पे यहाँ पे मैंने एक फंक्शन भी डिफाइन कर दिया। अगर हम हमको इसकी वैल्यू को गेट करना है तो हम सिंपल यहाँ पे क्या करेंगे, सैलरी वाले सैलरी वाले जो मेरा है फंक्शन इसको कॉल कर देंगे। तो यहाँ पे देखो फंक्शन रिटर्न ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, ठीक है, और ये ऐसे प्रिंट हो जाएगा। तो यार ये भी काफ़ी इजी होता है। आप सिंपली आपने ये जो होता है ना, आपने फंक्शन में इसको रिटर्न भी करा सकते हो, लाइक इसको इनिशियलाइज फंक्शन भी इनिशियलाइज कर सकते हो, ठीक है। तो ऐसे करके आप अपने objects में मतलब अपने objects में की वैल्यू पेयर भी रख सकते हो, अपने एरे भी डिफाइन कर सकते हो, अपने फंक्शंस भी डिफाइन कर सकते हो अपने आप अपने एरे मतलब objects में। तो ये इसके फायदे होते हैं, बेहतरीन फायदे होते हैं, ठीक है। मैंने सारा चीजें लिख रखा है यहाँ पे, तो आपको ये ज्यादा अच्छे से मतलब बाद में रिकॉल कर पाओगे, ठीक है। साथ ही एरे को मतलब बनाने के एक और मेथड्स होते हैं, आप इसके objects भी बना सकते हो, ठीक है। objects क्या होता है मैंने आपको यहाँ पे एरे में भी बताया था कि यार objects क्या होते, मतलब कैसे बनाते हैं, और मैंने वहाँ पे बताया था objects के बारे में आपको बेहतरीन नॉलेज कब मिलेगा जब आप ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड का कॉन्सेप्ट पढ़ रहे होगे, ठीक है। वो एडवांस javascript का टॉपिक है, तो हम आ, मतलब ये सारी चीज़ें बेसिक पढ़ने के बाद हम उसको पढ़ रहे होंगे, ठीक है, तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। लेकिन फिलहाल मैं आपको बता देता हूं कि वो कैसे क्रिएट करते हैं, ठीक है।
तो हम क्या करते हैं, इन सारी चीज़ों को हटाते हैं और यहाँ पे लिखते हैं, जैसे यहाँ पे देखो, यहाँ पे मैंने सारी चीज़ें लिख रखा है, तो आपको बस इसी को हेल्प लेना है और बनाना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने एक वेरिएबल डिफाइन किया ए नाम का, और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ न्यू कीवर्ड के थ्रू। यहाँ पे मैंने देखो यहाँ पे लिख रखा है न्यू ऑब्जेक्ट, ठीक है। यहाँ पे हम लोगों ने जब एरे बनाया था तो एरे लिखा था, तो यहाँ पे न्यू ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट, ठीक है। तो यहाँ पे ऑब्जेक्ट हो गया और यहाँ पे न्यू न्यू दो बार हो गया क्योंकि यहाँ पे इसका ऑटो करेक्टिंग वाला हो गया, ऑटो कंप्लीटिंग वाला, ठीक है। तो ये एक एरे बन गया, एम्प्टी ऑब्जेक्ट बन गया, ठीक है। अब इसमें वैल्यू को हमको मतलब पुट कराना है, वैल्यू को इसमें भेजना है, तो हम क्या करते हैं, ए डॉट फर्स्ट नेम, यहाँ पे मतलब अपना कोई सा भी की दे सकते हो, तो यहाँ पे मैंने फर्स्ट नेम नाम का की दे दिया, ठीक है। तो ऐसे दे के और इसके अंदर मैंने विशु पास कर दिया, ठीक है। तो ऐसे करके इसमें आप वैल्यू मतलब इसमें इनिशियलाइज कर सकते हो, ठीक है। तो आप अपने एरे में ऐसे वैल्यू इनिशियलाइज कर सकते हो और इसको प्रिंट कराना है तो सिंपल आप जैसे करते आए हो वैसे आपको करना है, डॉक्यूमेंट डॉट राइट, ठीक है, डॉक्यूमेंट डॉट राइट, और उसके बाद आपको ए का फर्स्ट नेम आपको प्रिंट कराना है, ठीक है। तो आप यहाँ पे ए का फर्स्ट नेम जैसे प्रिंट कराओगे आपका ए का फर्स्ट नेम विशु प्रिंट हो जाएगा। आप इसमें मल्टीपल वैल्यू को इंसर्ट कर सकते हो, जैसे यहाँ पे मैंने ए डॉट फर्स्ट नेम किया, ए डॉट लास्ट नेम किया, लास्ट नेम, ठीक है, लास्ट नेम मैंने यहाँ पे कर दिया और यहाँ पे मैं चतुर्वेदी कर देता हूँ, ठीक है। तो तो मतलब ऐसे आप इसमें मल्टीपल वैल्यू को भी इंसर्ट कर सकते हो बहुत ही इजीली, ठीक है। तो मतलब ये होता है ना यार, ये आप ऑब्जेक्ट के थ्रू भी इनिशियलाइज कर सकते हो और इसमें आप सारे वैल्यू को भेज सकते हो। यहाँ पे देखो मैंने फर्स्ट नेम किया, मैं लास्ट नेम को भी गेट कर सकता हूँ। आप यहाँ पे लास्ट नेम करोगे तो लास्ट नेम भी आपका यहाँ पे प्रिंट हो जाएगा, देखो चतुर्वेदी भी प्रिंट हो गया, ठीक है। तो यार एरे को मल्टी, आप अपने ऑब्जेक्ट को मल्टीपल वे से भी बना सकते हो, ऐसे भी बना सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे आपको न्यू कीवर्ड नहीं समझ में आ रहा होगा तो आप अभी चिंता मत करो, आप बस इतना सीख लो कि ऐसे भी बनाया जा सकता है एक ऑब्जेक्ट को। और ये न्यू कीवर्ड वगैरह, ऑब्जेक्ट वगैरह क्या है, ये सब हम ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड के कॉन्सेप्ट में पढ़ रहे होंगे, ठीक है। और हाँ, जैसे हम लोगों ने पीछे के, यहाँ पे मैं कंट्रोल जेड कर रहा हूँ, जो हम लोगों ने यहाँ पे सीखा है ना, यहाँ पे देखो ऑब्जेक्ट बनाना यहाँ पे सीखा है ना, इसमें अगर हमको एक और वैल्यू इंसर्ट कराना है, ये सारी चीज़ें हटा देता हूँ मैं, सिंपल इसको एरे मतलब ऑब्जेक्ट रहने देता हूँ, ठीक है। अगर मुझे एक और आ, मतलब वैल्यू इंसर्ट कराना है तो मैं ऐसे भी, इसमें भी ऐसे करा सकता हूँ, ए डॉट ए, इसमें अगर कोई और करता है ए डॉट मतलब यहाँ पे लिख देता हूँ सैलरी, सैलरी यहाँ पे, और यहाँ पे मैं दे देता हूँ ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। मैं मतलब ये इसके बाहर से भी मैं इसमें वैल्यू को इंसर्ट करा सकता हूँ। अगर मैं यहाँ पे अब सर्च करूँगा सैलरी तो यहाँ पे देखो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड आ जाएगा, देखो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड आ जाएगा। मतलब एरे के बाहर भी आप इसमें वैल्यू को इंसर्ट करा सकते हो। सिंपल आपको इस ऑब्जेक्ट एरे एरे में बार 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 बोल रहा हूँ, ऑब्जेक्ट बोलना चाहिए इसको। ऑब्जेक्ट को बाहर से भी आप इसमें वैल्यू इंसर्ट करा सकते हो। जैसे आप ऑब्जेक्ट का नाम लिखोगे तो यहाँ पे ऑब्जेक्ट का नाम क्या है, ए है। ए में कौन सा हमको वैल्यू इंसर्ट कराना है, तो एक नया हमको एक नई नई की मुझे करना है सैलरी और उसमें वैल्यू होगा ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, ठीक है। आप कोई भी वैल्यू दे सकते हो, ठीक है। तो ये होता है यार इनिशियलाइजेशन, कैसे इनिशियलाइज कर सकते हो, कैसे <clears throat> एरे ऑब्जेक्ट के वैल्यू को गेट कर सकते हो, ठीक है। तो ये मतलब वेज होते हैं, पाथ होते हैं एरे में, मतलब वैल्यू को डिफाइन करना और वैल्यू को गेट करना, ठीक है। और वो मैंने एरे के बारे में भी बताया था, एरे में कैसे करते हैं, तो वो मेरा पता नहीं क्यों ये प्रॉपरली वर्क नहीं कर रहा था विजुअल स्टूडियो कोड, सॉरी यहाँ पे सबलाइम टेक्स्ट, तो इसलिए वैसे उसको भी वो कर सकते हो आप, ठीक है। तो ऐसे करके आप यहाँ पे डिफाइन कर सकते हो। और यहाँ पे ये सारी चीजें मैंने लिख रखा है, देखो यहाँ पे एरे ऑफ ऑब्जेक्ट यहाँ पे मैंने लिख रखा है, देखो यहाँ पे मैंने लिख रखा है जो मैंने आपको बताया था, मेरा कर्सर काम नहीं कर रहा था प्रॉपरली। यहाँ पे देखो एरे ऑफ ऑब्जेक्ट, ठीक है। तो यहाँ पे आपने एक स्टूडेंट नाम का एरे बनाया है और यहाँ पे इसमें मल्टीपल ऑब्जेक्ट आपने पॉइंट किया है, तो आप ऐसा भी कर सकते हो, मैंने अभी को आपको बताया है, ठीक है। तो ये दोनों कई सारे वेज है। और हाँ, ये आपने एक और यहाँ पे टॉपिक आता है कॉन्स्ट, ये सब चीजें आपको समझ में आ गई होगी, इसमें कोई तो प्रॉब्लम नहीं होगी, आई होप आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। और हाँ भाई, मैं आपको बता दूं यार, मैं लाइव सेशन भी लाऊंगा, मतलब अगर आपका ये इस पे रिस्पॉन्स अच्छा रहा तो मैं आगे की वीडियोस में जब मैं रिएक्ट वगैरह पे मतलब आपको सिखा रहा हूँ, रिएक्ट वगैरह नोड वगैरह, मैं फुल मॉडर्न स्टैक यहाँ पे लाने वाला हूँ, ठीक है। तो सपोर्ट करना स्टार्ट कर दो, मैं वहाँ पे लाऊंगा, तो अगर आपका फीडबैक अच्छा रहेगा, आप आओगे तो मैं लाइव सेशंस लूंगा, तो आपके हर एक डाउट्स को वहाँ पे क्लियर कर रहा हूँ, ठीक है। तो आपको ज़्यादा से आप इंटरेक्ट कर पाओगे, ठीक है। तो यहाँ पे आते हैं ना, देखो यहाँ पे const data type, data type के बारे में आपको मैंने बताया था, लेट कॉन्स्ट और वेर डेटा टाइप होते हैं, तो आ, मतलब ये सारी चीज़ें होती हैं। तो इस यहाँ पे हम कॉन्स्ट डेटा टाइप के बारे में सीखेंगे, लेकिन वो हम नेक्स्ट वीडियो में सीख रहे होंगे, क्योंकि यहाँ पे वीडियो काफ़ी लेंथ बड़ा हो रहा है, तो मैं नेक्स्ट वीडियो में इस कॉन्स्ट डेटा टाइप के बारे में आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, see you the next time in the next video, till then take care and bye bye.